जय हिंद दोस्तों, हम आज मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के बलिया ज़िले के बांसडीह क्षेत्र में। बांसडीह का विधानसभा क्षेत्र भी है। दोस्तों, बांसडीह में एक अस्पताल है, agaur अस्पताल। उसी अस्पताल में हम आज मौजूद हैं। क्योंकि यहाँ पे आने का हमारा मकसद बहुत ही ज़्यादा इसलिए बढ़ गया कि यहाँ पे जो आम जनता का टैक्स का पैसा है उसको बिल्कुल ही बर्बाद किया गया है और दशकों से बर्बाद किया गया है। हम ये क्यों कह रहे हैं, हम पूरा आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में। दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारी बहुत सारी क्या, अगर मैं आधा दर्जन भी कह दूँ तो बिल्कुल ही सत्य होगा, क्योंकि यहाँ पे आधा दर्जन, यहाँ पे तीन मंजिला चार मंजिला बिल्डिंगें बनी हुई हैं, दशकों से बनी हुई हैं, लेकिन इसको किसी भी उपयोग में नहीं लिया गया है अभी तक, और अब धीरे-धीरे इसकी हालत बिल्कुल ही जर्जर होती जा रही है। हमारा सवाल आपसे है कि आखिर ये जो पैसा लगा है इसमें किसका पैसा है? हमारा पैसा है, आपका पैसा है, जनता के टैक्स का पैसा है। तो जनता के टैक्स के पैसे को आखिर बर्बाद क्यों किया जा रहा है? जब इलाज नहीं कराना था तो इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें करोड़ों रुपए लगाकर क्यों बनवाई गई? जब इसका कोई उपयोग ही नहीं था तो इसमें करोड़ों रुपए क्यों खर्च किए गए? आप इसकी हालत देखेंगे तो आप भी कहेंगे कि करोड़ों रुपए सिर्फ और सिर्फ केवल घोटाले के भेंट चढ़ा के रख दिए गए हैं। उसका एक पैसा भी जनता को बिल्कुल ही फायदे के रूप में किसी तरीके से नहीं मिल पाया है। हम आपको दिखा दें, ये रास्ता है, वो आपको जो बिल्डिंग दिख रही है, जो लाल वाली बिल्डिंग दिखाइए, जो लाल वाली बिल्डिंग दिख रही है वहाँ पे एम्बुलेंसें भी खड़ी हैं। मैं विजुअल में डाल दूंगा, वहाँ पे आप पूरी पूरा देख पाएंगे। वहीं पे केवल उसी बिल्डिंग को यूज किया जाता है और वहीं पे इलाज की प्रक्रिया चलती है। उसके अलावा अगर मैं आगे दिखाना चाहूँ तो इस बिल्डिंग में, ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं, इसमें कोई काम नहीं होता है और दसों वर्षों से इसको बिल्कुल ही खंडहर बना के रखा गया है, जबकि करोड़ों रुपए लगे हुए हैं। इसके बाद मैं अगर इधर आपको दिखाना चाहूँ तो इधर भी बिल्डिंग है, हम चल के इसके अंदर भी आपको दिखाने वाले हैं कि क्या इसकी हालत है, बाहर से भी आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये जो जनता का पैसा है इसको आखिर बर्बाद क्यों किया जा रहा है? इसको आखिर एक से दूसरे स्टेप में, जैसे जिस तरीके से इसको बनाने में जो जो प्रक्रियाएं हुई हैं, उसमें कितने लोग इसमें सम्मिलित हैं। अगर वो जानते थे कि इसको बना के ऐसे ही छोड़ना है, इसका लाभ जनता को नहीं मिलने वाला है, तो इसको बनाने का क्या मतलब है, आप बताइए ज़रा हमें। इसको बनाने का कोई भी मतलब नहीं बच जाता है। दोस्तों, आप देख रहे हैं इसकी हालत क्या है, आप अंदर दिखा दीजिए।
बिल्कुल ही सारी बिल्डिंगें इसी तरीके से ध्वस्त भरी पड़ी हुई हैं और इसकी इसकी हालत बिल्कुल ही खंडर। देखिए यहाँ पे लोग गंदगी भी किए हुए हैं। तो इस तरीके से यहाँ की हालत है और बिल्कुल ही यह जर्जर होता जा रहा है दिन प्रतिदिन। और होगा क्यों भी नहीं, क्योंकि यहाँ पे दशकों से यह बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे कोई भी कार्य नहीं किया जाता है। इसकी बाउंड्री की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बाउंड्री भी टूटी फूटी है और इसमें चारों तरफ से केवल केवल ये एक बिल्डिंग मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। आगे मैं चलूँगा, जो इससे पहले मैं आप दिखाई उसका भी हालत यही है, इसका भी हालत यही वही है, आप देख रहे हैं अपने सामने। अब मैं दूसरी बिल्डिंग आपको दिखाना चाहूँगा। एक वो हो गई, ये दूसरी बिल्डिंग हो गई। दोस्तों इसके बाद एक अटैच बिल्डिंग भी है जो कि इसके सामने आपको दिख रही है। वो अटैच बिल्डिंग है, उसमें तीन चार बिल्डिंगें बिल्कुल चिपकी हुई हैं और बहुत ही लंबी बिल्डिंग है। उसके पीछे आप देख रहे हैं तो वो भी बिल्डिंग, उसमें तीन है, ये चार हो गई, ये पाँच हो गया, वो छः हो गया। छः बिल्डिंगें बिल्कुल ही ध्वस्त हुई पड़ी हैं और इसका एक परसेंट भी लाभ जनता को नहीं मिल रहा है। और जो करोड़ों रुपए जनता के टैक्स के पैसे को इसमें लगाया गया था वो केवल केवल और केवल जर्जर होके गिरता जा रहा है और यह ध्वस्त होता जा रहा है। उसका एक भी पैसा जनता को कहीं से भी जनता के लिए यह उपयोगी साबित नहीं हो रहा है। उपयोगी साबित केवल वह एक बिल्डिंग है जिसमें वहाँ पे इलाज हो रहा है, लेकिन इन सारी बिल्डिंगों का बिल्कुल ही कहीं पे उपयोग नहीं है। ये करोड़ों रुपए जो हैं टैक्स के पैसे को बिल्कुल ही बर्बाद किया गया है इस बिल्डिंगों को बना के। ये जनता का पैसा है। अगर कोई बच्चा कुछ खरीदता है, चाहे वो पाँच साल का हो या दस साल का हो या बीस साल का हो, तो वो टैक्स देता है। उसी टैक्स के पैसों से ऐसे ऐसे तमाम बिल्डिंगें तैयार होती हैं जो सरकारी बिल्डिंगें होती हैं। लेकिन इनका जब इसको बनाया गया है तो इसका उपयोग क्या है? जब जनता का इससे लाभ नहीं मिल रहा है तो करोड़ों रुपए बर्बाद करने का क्या फ़ायदा है? एक चाचा जी हैं हमारे, इनसे थोड़ा पूछेंगे आखिर कितने दिन से बना हुआ है ये। चाचा जी कितना दिन से ये सब बनल बा?
अरे इ बनल त समझ आई कि बीस वर्ष से ऊपरे हो गइल बा। जौन बा इ बिल्डिंग जब बने लगली सन हई दू तल्ला बनल रहे त रोक लाग गइल रहे।
हाँ हाँ हाँ।
त फिर इ खिंचा के उतना दूर चल गइल रहे त भइल कि भाई अब तीन तल्ला तो तैयार होखल।
हमनी के होश के ई हमनी के बनावल हवे ई मकान।
अच्छा ज, जब से जब से बनल बा इ मकनिया तब से एमे कोनो काम उम भइल बा कैसे?
कुछ ना, कुछ नइखे भइल। एमे सब है मैं लगावल मैं बर्बाद कर दिहल आदमी चोरा उटका के मैं तूर फाड़ के देखी नहीं पड़ल बा यही तरह से खाली है।
मतलब जब से बनल बा एमे इलाज उलाज कुछो नइखे भइल।
कुछ नहीं भइल वह दू बरिस तीन बरिस से ओही में तो वह होता बा जौन बात तौन।
अच्छा उ उ जौन चालू बा उ दुइये तीन बरिस से चालू बा?
हाँ दुइये तीन बरिस से। डॉक्टर लोग आइल लोग तो बैठल तो कहस लोग कि जे हम लोग यहाँ नहीं रहेंगे जब तक ले पुलिस नहीं यहाँ रहेगा तो।
अच्छा।
आ रोड ना रहे तो रोड पिच हो गई।
हाँ हाँ।
तब से ओमे न चालू भइल बाटे। आ आवेला मरीज आवत रहे वहाँ बाकी अब जब डॉक्टर रही तब न मरीज अइहें।
तो देख रहे हैं आप दोस्तों, यहाँ पे दशकों से बना हुआ है, लेकिन वो जो मैं चालू आपको दिखा रहा था वो दो या तीन साल से ही उसको चालू किया गया है।
हाँ हाँ दुइये तीन साल से।
दो तीन साल से।
दू तीन साल से।
आ एइजा डॉक्टर उक्टर बैठेलन लोग?
हाँ बैठे लोग।
तो ई बैठेलन तो एइजा इलाज उलाज होला ठीक ठाक?
हाँ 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 इलाज सब बढ़िया होताटे।
अच्छा।
आ डॉक्टर जौन आवेले तो बनारस के डॉक्टर यहाँ पर आवतारे।
हम्म। अच्छा।
आ इलाज बहुत बढ़िया करतारे।
हाँ, चली चाचा जी तो इलाज होखे खातिर उ बनल बा ओमे इलाज होता आ ओमे दशकों बाद इलाज होता उ तो ठीक बा लेकिन हेकनी के
होता हाँ। एकनी में कुछ नइखे होत। देखी मैं यही से भम लोटता।
हम्म।
खाली ना रहला बिनु ना आदमी के इथी बिनु हम मशीन हउ पानी के टंकी के लोग खोल के लेके चल गइले। ना जब केहू रही त का करी।
तो ये है, आप देख रहे हैं यहाँ के जो लोग हैं किस तरीके से इसके बारे में बोल रहे हैं कि दशकों से बना हुआ है, लेकिन इसका कोई भी लाभ अभी तक कोई इसका उपयोग ही नहीं किया गया है।
को नहीं ना मिलो कुछ ना मिलो।
खलिहा एगो बिल्डिंग के उपयोग बा।
खाली वही वह वह बिल्डिंग जौन की जे बाटे मेन बिल्डिंग उहे ह।
ओ ओ- ओ- ओइजा इलाज उलाज होता प्रॉपर, ओइजा कोनो दिक्कत नहीं है।
हाँ वही जगह ना वही जगह होता है।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरीके से यहाँ पे मैंने एक एक चीज़ें दिखाई। यहाँ पे छः बिल्डिंगें हैं, एक पानी की बहुत लंबी टंकी है, इन सब का कोई भी उपयोग नहीं है। उपयोग है तो वो भी एक बिल्डिंग है उसका उपयोग हो रहा है, वहाँ पे अ, मरीजों का इलाज हो रहा है और वो भी केवल दो या तीन सालों से वो चालू हुआ है तो वहाँ पे इलाज हो पा रहा है। बाकी ये छः सात जो बिल्डिंगें हैं यह केवल और केवल टैक्स का पैसा बर्बाद करने में अहम रोल निभा रही हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले मुद्दे पे। जय हिंद।